हाय फ्रेंड, आज मेरी रेसिपी है बहुत ही डिलीशियस मखाने की। मखाने के अंदर कैल्शियम, मैग्नीज और बहुत सारे तत्व पाए जाते हैं जो हमारी बॉडी के लिए आवश्यक हैं, यानी इसकी बहुत ज़्यादा मेडिसिनल वैल्यू है। नमकीन, लड्डू, मिठाई वगैरह भी बना के, बर्फ़ी या ऐसे सिंपल फ्राई करके इसे खाया जाता है। चलिए हम आपको बताते हैं टेस्टी सब्ज़ी बनाना। ये जो मखाना हमने लिया है ये वेट में 75 ग्राम होगा। इसके साथ ही हम कुछ ड्राई फ्रूट्स लिए हैं, काजू, बादाम, मगज के बीज और थोड़ा दो से तीन लौंग। इन सारी चीज़ों को हमें ग्राइंड करना। ग्राइंडिंग जार में हम काजू डाल देंगे, मखाने डाल देंगे। अगर आपके पास मखाने ना हो तो आप मूंगफली या तिल भी डाल सकते, सॉरी मगज ना हो तो मूंगफली और तिल भी डाल सकते हैं। थोड़ा सा खोया, जीरा जो आप देख रहे हैं वो जीरा नहीं है, शाह जीरा है। और फिर इसे ड्राई हम ग्राइंड कर लेंगे। और इसका देखिए इस तरह से हमने पेस्ट बनाया। इसके बाद हम पानी डालेंगे, क्योंकि अक्सर होता है, और लौंग शायद हम डालना भूल गए थे, बाद में लौंग डाल दे रहे हैं। और थोड़ी सी काली मिर्च। बिना लहसुन प्याज की ये सब्जी बनेगी, बहुत ही डिलीशियस होगी। अब देखिए हम थोड़ा सा इसमें गरम मसाला भी डाल दे रहे हैं और कोई मसाला हम बिल्कुल टच नहीं करेंगे। थोड़ी हल्दी, सिर्फ कश्मीरी मिर्च डालेंगे और नमक। इन चीज़ों को पहले हम मिक्स करके ग्राइंड कर लेंगे। अगर आप चाहते हैं तो मसाले में ही तुरंत कश्मीरी मिर्च मिला दीजिए, पर मैंने नहीं मिलाया। मिक्सर का जार ख़राब था, इस कारण मैंने प्लेट रख के उस पर पीसा है। कढ़ाई में एक छोटे चम्मच हमने घी डाला है। घी डालकर अच्छे से हम इसे रोस्ट करेंगे जब तक कि पूरी तरह से करारे ना हो जाएं। गैस की फ्लेम को लो रखना है, एकदम लो रखिए और धीमे धीमे चार से पाँच मिनट इसे लग जाएंगे रोस्ट होने में। और उसके बाद फिर हम घी में डालेंगे कढ़ाई में। घी में इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा होता है। फिर हम सिंपल जीरा के बजाय शाह जीरा, तेज पत्ता और थोड़े से करी पत्ता और थोड़ी सी लाल मिर्च और हरी मिर्च, यानी हरी मिर्च ही लाल हो गई है। इसे हम लो फ्लेम पे ही थोड़ी देर भून लेंगे। उसके बाद बटर का टेक्सचर देना है, बटर नहीं था तो मेरे पास जो मलाई थी, मलाई को हम ले लेंगे, इसीलिए घी डाले पहले कि मलाई जल ना जाए। अब इसे हम रेगुलर चलाते रहेंगे ताकि हमारी मलाई जो फटे ना। थोड़ी सी मलाई हम निकाल ले रहे हैं और उसके बाद अपने मसाले डाल दे रहे हैं। इनको हम जब अपनी सब्ज़ी बना लेंगे तब ड्रेसिंग करेंगे, उस समय इस्तेमाल करेंगे। अब जार में थोड़ा सा पानी डाल दें ताकि जार में लगे हुए मसाले भी साफ़ हो जाएं और जो लगे रहें उसे फिर बाद में हम अच्छी तरह से साफ़ कर लेंगे जब सब्जी में पानी डालना होगा। नहीं तो जो पानी अगर ज़्यादा डाल देंगे तो हमारा मसाला बहुत पतला हो जाएगा और भूनने में उतनी ही ज़्यादा इसे समय लगेगी। जब आप ड्राई फ्रूट्स वगैरह डाल के मसाले बनाते हैं तो गैस की फ्लेम को लो रखते हुए रेगुलर आपको चलाना है और नहीं तो ये जो है चिपक जाएगी हमारे कढ़ाई में। अब देखिए कश्मीरी मिर्च हम डाल दे रहे हैं, इसका थोड़ा सा येलो कलर था और ब्राइट रेड आ जाएगा, बहुत ही सुंदर कलर। कलरिंग के लिए ही ये डाली जाती है कि देखने में सब्जी जब अच्छी लगती है तो लोग पसंद करते हैं। एक बार आप इस तरह से सब्ज़ी बनाइएगा तो आप उंगलियां चाटते रह जाएंगे, चाहे पूड़ी, पराठा, रोटी या आपके घर मेहमान आए तो आप इस तरह की सब्ज़ी बना सकते हैं। मैं आज इसलिए इस सब्ज़ी को बना रही हूँ क्योंकि मेरे यहाँ सब्ज़ी थी नहीं, मैं कल शाम को नहीं जा पाई, थोड़ा सा मौसम ख़राब लग रहा था तो बारिश के अंदाजे से मैं मार्केट नहीं गई और ना तो बारिश हुई और ना ही सब्ज़ी घर में आई। मॉर्निंग में थोड़ी सी थी तो शाम को हमने बना लिया और रात में जा नहीं पाए कि दोपहर के लिए कुछ ले आएं। चलिए अच्छा हुआ, इसी बहाने हमने मखाने की सब्ज़ी बनाना सोचा। मखाने की सब्ज़ी को खुला रख के हम बॉईल करेंगे, अगर ढक देंगे तो ये ड्राई फ्रूट्स हैं, ये पूरा बॉयल हो जाएंगे। बॉयल होके ये पूरी तरह से गिरने लगेंगे। जब ये पूरी तरह से हमारा मसाला तैयार हो जाए, यानी आपको लगे कि गाढ़ा हो गया, अब थोड़ी देर ही हमें बॉयल करना है, तब मखाना हम डाल देंगे, अपना क्रिस्पी मखाना। और डालने के बाद देखिए थोड़ा सा इसमें हम नटमेग का पाउडर डाल दे रहे हैं, जिससे इसका जायका और अच्छा हो जाए। और उसके बाद हम इसे सर्व करेंगे। अभी थोड़ी देर हमें और पकाना है ताकि हमारी जो सब्जी है थोड़ी गाढ़ी हो जाए।
और गाढ़ी जब हो जाएगी तो ये बहुत ही डिलीशियस लगेगी। गैस की स्विच ऑफ कर दिया। थोड़ी देर बाद देखिए ये सब्जी कितनी डिलीशियस बनकर तैयार हुई है। आ गया ना मुंह में पानी। ऐसे makhana ki sabzi अगर आपको बनानी है और आप पूरी तरह से वीडियो देखेंगे तभी समझ पाएंगे कि क्या तरीका मैंने अपनाया और बिना लहसुन प्याज वाली ये डिलीशियस सब्ज़ी बनकर तैयार हुई। इसके ऊपर वही क्रीम और घी वाला मिक्सचर हम डाल देंगे और बहुत ही डिलीशियस सब्ज़ी तैयार है। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल में नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा। एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा।